Hey everyone, hoping you guys are doing absolutely great. So guys, आज की वीडियो कुछ इन्फॉर्मेटिव में होने वाली है क्योंकि आप में से बहुत सारे ऐसे भाई लोग होंगे जो कि यार YouTube पे एक चैनल खोलने का सोच रहे हैं। एंड जब भी आप एक चैनल खोलते हैं तो ऑडियंस के साथ इंटरेक्शन, जैसे कि अभी मैं आप लोगों के साथ कर रहा हूँ, वो होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसके लिए बेसिकली दो चीज़ों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। एक अच्छी वीडियो क्लैरिटी जिससे जो ऑडियंस है उसको सब कुछ क्लियर दिखे, एंड दूसरी चीज़ एक अच्छी ऑडियो, जैसे कि आप अभी हमारी जो ऑडियो है वो यहाँ पे सुन रहे हैं। तो गाइज मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ डेढ़ सौ रुपये से लेके ऑलमोस्ट थर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक के microphone जो कि मैं यूज़ करता हूँ यहाँ पे। जो जो मेरे पास है वो सारे आज हम यहाँ पे शो करेंगे एंड जो भी मार्केट में आते हैं थोड़ा सा उनके बारे में भी बात करेंगे। ओके गाइस, सो अभी जो हम शुरुआत कर रहे हैं वो हमारा एक डेढ़ सौ रुपये वाला microphone है जो कि आपको कहीं से भी मिल जाएगा। बट इन माइक्रोफोन्स में सबसे बड़ी दिक्कत ये रहती है कि अभी भी शायद आपको सिर्फ एक ही साइड पे आवाज़ आ रही होगी। सो, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम रहती है। तो जब भी आप अगर ये microphone लेने जा रहे हैं तो प्लीज़ अपना कैमरा साथ लेके जाएं, क्योंकि उसके अंदर आपको लेफ्ट और राइट दोनों का पता चलेगा कि लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों वर्क कर रहे हैं नहीं कर रहे। अगर ये लेफ्ट राइट दोनों काम कर रहा हो तो भाई ठीक है, इसमें आपको ऑलमोस्ट डेढ़ मीटर के आसपास की वायर मिल जाती है, like four feet four and half feet. तो आप कुछ हद तक ऐसा कर सकते हो, बट ये तार ऐसे लटकती हुई जो है वो आपको यहाँ पे दिखने वाली है। ओके गाइस, सो नेक्स्ट अपने पास जो ऑप्शन आ जाता है वो आ जाता है बोया डब्ल्यू एम वन का, जिससे एक्चुअल में मैंने भी अपने यूट्यूब चैनल की शुरुआत करी थी। सो, इसका बेस्ट पार्ट ये है कि इसके साथ इतनी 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 वायर, भाई इतनी सारी वायर आपको मिल जाती है। ओके गाइस, सो अब हम आ गए हैं यहाँ पे कुछ प्रीमियम microphone के ऊपर। तो जितनी भी अब आगे microphone आप देखेंगे वो सारे प्रीमियम क्वालिटी के अंदर की बात हम यहाँ पे कर रहे हैं। सो, यहाँ पे हमारे पास है आपका गोडॉक्स का microphone. सो, इसका बेस्ट पार्ट ये है कि इसके अंदर दो माइक्स हैं। सो, एक mic ये हो गया, एक mic ये हो गया। सो, दो बंदे इन microphone का इस्तेमाल करके शूट कर सकते हैं। सो, अगर आप एक पॉडकास्ट चैनल खोलना चाहते हैं, आप एक इंटरव्यू चैनल खोलना चाहते हैं, आप कुछ ऐसी जगह मार्केट में वीडियोस बनाते हैं जिसमें दो बंदों की ज़रूरत पड़ती है, तो क्या होता है यूजुअली क्या होता है जब हमारे पास एक सिंगल microphone होता है तो सामने वाले बंदे की आवाज़ नहीं आती, तो हमें हाथ में लेके फिर ऐसे ऐसे करके जो है उससे बात करनी पड़ती है। बट इसका फ़ायदा ये है कि ऑलमोस्ट चार से पाँच फीट की रेंज में आप ये दो बंदे इसको इजीली पहन लेंगे and they can shoot a video. और इसकी जो वॉइस क्लैरिटी है वो आप यहाँ पे सुन सकते हैं। प्लस जो इसकी वायर है ये बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी की दी गई है एंड जो बिल्ड है वो बहुत ही अमेजिंग दिया गया है। इसका प्राइस अबाउट चार हज़ार के आसपास ये आता है, but it's really value for money, जो कि ब्रांड नेम है गोडॉक्स का, प्लस जो बिल्ड क्वालिटी इन्होंने दी है वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। अगर आप इसी में सस्ता ऑल्टरनेटिव चाहते हैं तो उसकी मैं वायर वगैरह का तो नहीं बोलूँगा, क्योंकि इसकी वायर बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। उसकी वायर थोड़ी सी पतली रहती है जिसमें टूटने का डर रहता है। सो बोया का भी ऐसा सेम डुअल सेटअप के अंदर mic आता है जो कि कॉस्ट करता है अबाउट चौदह सौ से लेके सोलह सत्रह सौ रुपये तक की रेंज में।
बट I would suggest कि अगर आप ले रहे हैं then आप थोड़ा सा अच्छा इन्वेस्ट करिए और आप एक अच्छा microphone लीजिए, जैसे कि ये गोडॉक्स का है। ओके सो ये है अपना रोड का शॉटगन mic. अभी हमारा कोई भी mic नहीं लगा हुआ, सो इसको लगाते हैं कैमरे पे और इसकी जो आवाज़ है वो सुनते हैं। ओके, सो अब जो आप हमारी आवाज़ सुन रहे हैं that is actually the Rode microphone जो कि ऊपर लगा हुआ है कैमरे के। एंड इसका एक थोड़ा सा ड्रॉबैक रहता है कि आपको कैमरे की जो वॉल्यूम है वो बहुत ज़्यादा ऊपर करनी पड़ती है। इसमें ये वाला जो है that is about six and half thousand. इसमें एक और आता है जिसमें दो, जिसको शॉर्टी कहते हैं, रोड शॉर्टी, वो कॉस्ट करता है पाँच साढ़े पाँच हज़ार रुपये का। बाकी रोड और बोया के भी कुछ ऐसे microphone आते हैं जो कि ऊपर ऐसे आप शॉटगन में यूज़ कर सकते हो। बट भाई Rode is Rode and Rode हम यूज़ कर रहे हैं तो आप रोड की आवाज़ जो है वो भी सुन सकते हो। काफ़ी मोस्टली व्लॉगर्स जो है वो आज की डेट में ऐसे शॉटगन माइक्स ही यूज़ कर रहे हैं। बट वो एक रोड का mic आता है, जितने बड़े बड़े व्लॉगर्स हैं वो वो महंगे वाला रोड का जो आता है that cost you about good twenty two to twenty four thousand rupees. तो उसमें थोड़ा सा डीबी बढ़ाने का ऑप्शन रहता है एंड थोड़ा सा नॉइज नॉइज कैंसिलेशन का ऑप्शन रहता है। बट इसके अंदर हमारे पास कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं है जिसकी वजह से मुझे कैमरा का जो ऑडियो है उसको बढ़ाना पड़ रहा है ताकि आपको ये जो साउंड है ये पता चल सके। एंड अगर आपने देखा होगा कि यहाँ पे हमारा जो कैमरा है वो भी पास आ गया, क्योंकि the problem is कि जितना ज़्यादा मैं इसको दूर करूंगा, तो इसको मैं एक बार ही दूर कर देता हूँ। सो, ये आ गया एक्चुअल पोजीशन जहाँ पे हमारे पहले वाले microphone जो हैं वो हमने रखे हुए थे। और अभी आपको पता चल रहा होगा कि यार इतनी दूर से ये वाला microphone की आवाज़ जो है वो पूरा ऐसे सराउंड टाइप एको करती हुई आ रही होगी, क्योंकि रूम खाली है तो भाई कैमरा mic जो है वो बहुत ज़्यादा दूर है, तो साउंड थोड़ी बहुत ज़्यादा मतलब ऐसे फैलती हुई आ रही होगी, जो कि बहुत अजीब सी साउंड करती है। सो, आप जब भी शॉटगन mic से शूट कर रहे हैं तो आपका कैमरा हार्डली इतना होना चाहिए कि आप जैसे हाथ व्लॉगिंग करते हुए कर रहे हैं, हार्डली दो फीट मैक्सिमम का डिफरेंस रहना चाहिए, तब एक्चुअल में जो इसकी साउंड है वो सही आती है। सो बेसिकली ये किन लोगों को लेना है वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सो, अगर आपका कोई शूट हो रहा है, जैसे आप व्लॉगिंग कर रहे हैं, आपके साथ आपके फ्रेंड्स हैं, आपके साथ कोई और लोग हैं, या आप अलग अलग सीन्स ले रहे हैं जिसमें अलग अलग लोग आ रहे हैं, तो उस टाइम पे आप ये जो शॉटगन mic है उसका यूज़ करेंगे। क्योंकि अब जैसे सपोज मेरे पास है तो मैं ऐसे शॉटगन mic यूज़ कर रहा हूँ, मेरी आवाज़ ले रहा है, मैं कैमरा हल्का सा घुमा देता हूँ, मेरा इधर कोई बंदा बैठा हुआ है तो उसकी आवाज़ फिर वो लेगा एंड uh, वो फिर आप सबकी आवाज़ जो है रिकॉर्ड कर सकते हो। बट अगर वो mic यहाँ पे लगा हुआ है तो फिर आपको सबसे बड़ी इशू ये आएगा कि भाई अगर कोई बंदा मेरे से तीन या चार फीट पाँच फीट दूर है तो वो अगर कुछ बोलता है तो फिर आवाज़ नहीं आएगी। बट इसके अंदर क्या है, हमने कैमरा अगर उसकी तरफ घुमाया तो ऑटोमेटिकली फिर जो उसकी आवाज़ है वो कैप्चर कर लेगा। बट इसका एक नुकसान है, जैसे मैंने बोला, एक तो दूर रहेगा तो ये आवाज़ ऐसे बड़ी एको सी आती है, ऐसे घूमती हुई आती है पूरी की पूरी, तो वो थोड़ा अजीब सा लगता है। एंड दूसरी चीज़ कि ये बहुत ज़्यादा बाहर की जो साउंड है, सपोज आप आ, किसी ट्रैफिक वाले एरिया में जहाँ पे पब्लिक ऑडियंस बहुत ज़्यादा है वहाँ पे आप शूट कर रहे हैं, तो भाई इसके अंदर कैंसिलेशन ना बहुत कम रहती है। सो बेसिकली इसके अंदर आपको ये होगा कि इधर उधर की आवाज़ भी ये बहुत ज़्यादा लेगा, क्योंकि ऊपर लगा हुआ है, कहीं हिडन नहीं है, अंदर की तरफ नहीं है, तो क्या होगा इससे वो जो भी आवाज़ उसको सुनाई दे रही होगी वो सारी आवाज़ जो है, इवन बाहर अगर मेरी चिड़िया भी बोल रही होगी ना कुछ, तो वो भी आवाज़ जो है वो आपको इस microphone के अंदर सुनाई देने वाली है। ओके गाइस, सो अपने पास जो नेक्स्ट ऑप्शन आ जाता है वो आ जाता है माइक्रोफोन्स जो कि wireless होते हैं। सो अगर आपका बजट है अबाउट आठ हज़ार रुपये से लेके बारह हज़ार रुपये तक की रेंज में, then you can consider this microphone जो कि मैं अभी भी यूज़ कर रहा हूँ। This is actually pretty nice and मेरे को ये लगता है कि वैल्यू फॉर मनी uh, आपके जो माइक्रोफोन्स हैं वो ये हैं। आप आवाज़ इसकी जो है वो सुन सकते हैं कैसी आ रही है। अगर मैं इसको कॉलर पे भी लगा देता हूँ तब आप इसकी आवाज़ जो है वो सुन सकते हैं कि कैसी आ रही है। एंड इसका बेस्ट पार्ट ये है कि इसके अंदर आपके पास दो ट्रांसमीटर हैं एंड uh, एक रिसीवर है। तो अगर आप दो जने सपोज़ पॉडकास्ट कर रहे हैं या सपोज़ आप कुछ इंटरव्यू ले रहे हैं या सपोज़ uh, आप कहीं ऐसी जगह शूट कर रहे हैं या दो जनों की ज़रूरत है और थोड़ा सा गैप है, तो भाई उसमें ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। प्लस ये बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल लगता है क्योंकि इसके अंदर कोई वायर नहीं होती है। So best part about this microphone is कि यार इसके अंदर वो सारे फीचर आपको मिल जाते हैं जो कि एक तीस हज़ार रुपये के wireless गो जो कि अभी का सबसे महंगा microphone है उसके अंदर मिलते हैं। सो बेसिकली इसके अंदर आप एक मेमोरी कार्ड डाल सकते हैं जिससे आप इसकी जो साउंड है वो इस मेमोरी कार्ड में सेव कर सकते हैं, ताकि अगर कहीं गलती से आपके कैमरे में आपकी साउंड करप्ट हो जाती है या सपोज़ आप वायर सही नहीं लगाते जिसकी वजह से वहाँ रिकॉर्ड नहीं होती है, तो वो वॉइस जो है वो आपकी इस कार्ड के अंदर सेव हो जाएगी। एंड भाई इसकी आवाज़ तो आप सुन ही रहे हो कैसी सी है। सो, इसके अंदर एक अपने पास ऑप्शन आता है जिसमें एक सिंगल ट्रांसमीटर सिंगल रिसीवर होता है, और मेरे पास जो ऑप्शन है उसमें यह है कि दो ट्रांसमीटर हैं और एक रिसीवर है। सो सिंगल वाला आपको अराउंड नौ हज़ार के आसपास मिल जाता है एंड ये डबल वाले की कॉस्टिंग आती है भाई बारह हज़ार रुपये की। बट मेरे हिसाब से this is actually value for money. इसमें डीबी वगैरह कम करना बढ़ाने का भी ऑप्शन है, जैसे मैंने बोला मेमोरी कार्ड का भी ऑप्शन है। सो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग रहता है। बट इसके अंदर एक थोड़ा सा इशू है, इसकी रेंज अगर मैं बात करूँ, कैमरा सामने हो और mic आपने ऐसे सामने लगा रखा हो, देन ऑलमोस्ट डेढ़ सौ फुट तक इसके अंदर कोई भी इशू जो है वो नहीं आता है। बट हाँ, अगर हाँ आप प्रैंक शूट कर रहे हैं, सपोज़ आपका mic इस तरफ है, कैमरा पीछे की तरफ है, तब देन आप थोड़ा सा इशू ज़्यादा डिस्टेंस पे इसमें फेस कर सकते हैं। 50 टू 70 फीट तक उसमें कोई इशू नहीं आता, बट हाँ उसके बाद जो है डिस्टॉर्शन आनी शुरू हो जाती है, वॉइस कटनी शुरू हो जाती है। सो इस चीज़ को दिमाग में लेके चलें। ओके गाइस, सो अब हमने स्विच कर दिया है हमारे रोड के wireless microphone के ऊपर, जिसका नाम है rode wireless go 2। इसका डब्बा आता है कुछ ऐसा सा, एंड भाई these are the most expensive microphones and the most Like premium microphones available in the market right now. तो भाई इसकी आवाज़ आप सुन सकते हैं कैसी आ रही है। अगर आप इसको पहले के मुकाबले कंपेयर करेंगे तो इसकी आवाज़ थोड़ी सी ज़्यादा बेटर होगी, थोड़ी क्रिस्प होगी, थोड़ी क्लियर होगी एंड हार्शनेस जो है वो आपको यहाँ पे कम मिलने वाली है। पर जैसे मैंने आपको पिछले microphone में बताया, इसकी रेंज है ऑलमोस्ट 250 फीट तक की, which is actually pretty nice. And डेढ़ सौ फीट तक मैंने इसको यूज़ करा है। जैसे आपका कैमरा पीछे हो एंड mic आपका आगे हो तो डेढ़ सौ फीट तक भाई इस microphone में आपको कोई भी इश्यू जो है वो नहीं मिलने वाला है। सो सेम थिंग इसमें भी ऐसा डुअल कॉन्सेप्ट आता है जिसमें दो आपके ट्रांसमीटर होते हैं, एक रिसीवर होता है। इसमें भी एक सिंगल वाला ऑप्शन आता है। तो ये मुझे ऑलमोस्ट कॉस्ट करा था अबाउट थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का, जिसमें आपको दो साल तक की वारंटी मिली थी। बट इसके साथ मेरा भी झोल हो गया था, मेरा बंद डब्बा आया वो ख़राब निकला, देन एक महीने के बाद मेरी रिप्लेसमेंट होकर आई थी। तो प्लीज़ इन सारी चीज़ों को दिमाग में रखें। इसमें एक सिंगल वाला यूनिट भी आता है जो कि आपका अट्ठारह हज़ार रुपये से लेके बाईस तेईस हज़ार रुपये तक कॉस्ट करता है। एंड इसके अंदर वो सारे फीचर आपको मिलते हैं। इसी के अंदर इंटरनल मेमोरी है जो कि आप 45 घंटे तक जो है इसकी ऑडियो इसके अंदर रिकॉर्ड कर सकते हैं, which is actually pretty nice. And एक इसमें ऑप्शन और भी है। ओके गाइस, सो इसके अंदर एक प्लस पॉइंट है कि अगर आप यहाँ पे मेरी आवाज़ सुनेंगे तो आपको अभी मेरे एक ही चैनल से आवाज़ जो है वो यहाँ पे आ रही होगी, एक तरफ से कम आ रही होगी, एक तरफ से ज़्यादा आ रही होगी। और यही अगर मैं ऐसे कर देता हूँ तो ऑटोमेटिकली आपकी जो आवाज़ है वो चेंज हो जाएगी। सो अभी आप आवाज़ जो सुन रहे हैं वो भाई एक तरफ से आपको आवाज़ आ रही होगी एंड अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं सो आपको एक तरफ से आ रही होगी। सो आपको पास इसमें यहाँ पे स्प्लिट चैनल का भी ऑप्शन है जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। सो अगर आप चाहते हैं कि एक तरफ से एक बंदे की आवाज़ आए एंड दूसरी तरफ से दूसरे बंदे की आवाज़ आए तो वो ऑप्शन भी आपको ये जो माइक्रोफोन्स हैं उसके अंदर देखने को मिल जाता है। सो जो भी आपको लगता है बेस्ट फॉर है आपके लिए, then go for that. And I hope आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नया तो फटाफट चैनल को SUBSCRIBE कर लें। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और मज़ेदार कंटेंट के लिए काफ़ी कंटेंट चेंज हो रहा है। सो एक मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Till then take care, God bless, bye bye.